आज मैं आप लोगों से बहुत ही secret recipe है जो मैं शेयर कर रही हूँ। हमारे यहाँ अचानक से गेस्ट आ गए, अब उनको जाने की जल्दी थी। फिर मैंने सोचा क्या करूँ क्या करूँ जो जल्दी में तैयार हो जाए। फिर मैंने होटल से कबाब मंगवा लिए। अब ये देखिए, अब ये देखने में तो बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा, अब क्या करें। फिर मैंने अपना दिमाग लगाया, मैंने सोचा क्यों ना इसको ग्रेवी वाले बना लेते हैं अपने हिसाब से। अब टाइम भी कम था और हमें खाना भी लगाना था, अब क्या करूं। फिर मैंने इसको एक प्लेट में डाला, सोचा इसकी कोई शेप दे देते हैं, कैसे दें। मैंने चलो सोचा कि एक अंडा रख देते हैं। एक अंडा डालकर इसमें मिक्स करके इसको का कोई ना कोई शक्ल बना देते हैं। तो मैंने एक अंडा निकाला, इस तरीके से इसमें डाल दिया। अब मिक्स किया तो मुझे लगा कि एक अंडा कम है, तो फिर हमने इसमें दो अंडे डाल दिए। अब दो अंडे डालकर इस तरीके से हमने मिक्स किया। मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला, इसलिए ऑलरेडी ये पका हुआ था, सारी चीज़ परफेक्ट थे इसमें। तो और मसाला डालती तो ओवर हो जाता। फिर मैंने फ्राई पैन में थोड़ा सा तेल डाला और थोड़ा थोड़ा सा लेकर देखिए हमने इसको इस तरीके से शेप देकर फ्राई कर लिया। आप कोई सा शेप दीजिए, मैंने कबाब का ही शेप दिया। इसे उंगली से इस तरीके से दबा दिया। सबको एक एक करके हमने इस तरीके से हाई फ्लेम पर फ्राई कर लिया। बिल्कुल इसे बनाने में मुझे पंद्रह मिनट लगा, फटाफट तैयार हो गया। ये देखिए हाई फ्लेम पर इसको पाँच मिनट लगा मुझे पकाने में। सबको एक एक करके पलट लिया। देखिए अगर आपके साथ इस तरीके से हो तो आप लोग कर सकते हैं। सबको मैंने एक एक करके इस तरीके से बहुत कम तेल में, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे, बहुत कम तेल में। ये देखिए अब मैंने कहा ग्रेवी का क्या करूं, मैंने दो प्याज रफली लिया, तीन हरी मिर्च, लहसुन के जवे, छोटी इलायची और लौंग, जावित्री का टुकड़ा लिया, काली मिर्च और ये थोड़ा सा काजू टूटा हुआ था वो हमने रख लिया। अब सबको फ्राई पैन में एक ही साथ मैंने डाल दिया, इसलिए हमें जल्दी थी, जल्दी करना था। प्याज डाल दिया और ये काजू, गरम मसाले, काली मिर्च, लहसुन के जवे और ये हरी मिर्च। फिर मैंने छोटा सा टुकड़ा अदरक का काट के डाल दिया।
अब इसमें मक्खन डाल के मैंने फ्राई, हाई फ्लेम पर फ्राई कर लिया। देखिए, ये मक्खन का टुकड़ा डाला, एक चम्मच नमक डाल दिया। सब कुछ मैंने जल्दी जल्दी इतना जल्दी किया जब ये तैयार हो पाया। अब हाई फ्लेम पर मैंने दो से तीन मिनट हा, हाफ़ फ्राई किया। ये देखिए, ये इस तरीके का हाफ़ फ्राई, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना, नहीं तो कलर चेंज हो जाता। अब इसे मिक्सी जार में डालकर मैं पीस लूँगी। थोड़ा सा पानी डालकर आप भी इसी तरह पीस लें। अब देखिए, जिसमें मैंने फ्राई किया था उसी में ये पिसा हुआ मसाले को डालकर इसे मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। थोड़ा सा तेल मुझे कम लग रहा था तो मैंने तेल डाल दिया। अगर आपके पास मक्खन है तो मक्खन डाल दें और अच्छा टेस्ट होगा। ऑलरेडी थोड़ा मक्खन है उसमें उसमें खुशबू आ जाएगी। ये देखिए, दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर ऐसा कलर हो गया। अब मैंने इसमें एक कप दूध डाल दिया। देखा कि कलर डार्क हो गया तो ये इसी कप से एक कप दूध डाल दिया। थोड़ा सा ग्रेवी भी हो गई और कलर भी चेंज हो गया। ये देखिए, सबको एक एक करके अब इसमें इस तरीके से मैंने डाल दिया। अब एक एक करके फिर सबको पलट दिया तो नीचे ऊपर दोनों तरफ इसमें ग्रेवी लग गई। ये देखिए इस तरीके से। वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर करेंगे। ये देखिए, फिर मैंने इसे पाँच मिनट तक ढककर पकाया, पाँच मिनट तक सिर्फ, इसलिए ये ऑलरेडी पका हुआ है बिल्कुल लो फ्लेम पे। ये देखिए इस तरीके से, और ये बिल्कुल तैयार हो गया। अब देखने में भी अच्छा लग रहा है, कोई ना कोई इसकी शेप भी है। देखिए कितना मज़ेदार और टेस्टी लग रहा है खाने में, बिल्कुल टेस्टी लगेगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।